तो फ्रेंड्स, आपने इसकी आवाज़ सुनी, बहुत ही क्रंची और टेस्टी और जूसी बने हैं। तो देखिए, मैं आपको इसे तोड़ के भी दिखा रही हूँ और बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी आज हम बनाने जा रहे हैं। आप भी सोचेंगे कि है क्या ये, क्या कर रही हैं, बट मैं कुछ ऐसा नहीं कर रही, मैं सिर्फ इसकी आवाज़ सुना रही थी आपको। तो ज़्यादा देर ना करते हुए चलिए बनाना शुरू करते हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और सीक्रेट रेसिपी जो सबको टेस्टी लगने वाली है। तो hello friends, welcome back to my channel Saloni ka Swad। आज हम बना रहे हैं बिना ब्रेड के ब्रेड पकौड़े। फ्रेंड्स, ये मैंने ब्रेड के जो एजेस होते हैं वो लिए हैं, मोस्टली जो हम सैंडविच बनाने में निकाल देते हैं। तो बस इन्हें लेना है और इस तरह से हल्का सा इसमें पानी डालना है, जितना कि इसका एक आटे की तरह से, मतलब डो की तरह से ये तैयार हो जाए। और इसमें हम बॉयल आलू मैश करके डालेंगे। इस तरह से अच्छे से हमें इन्हें हाथों से ही मैश कर लेना है। मैं यहाँ कद्दूकस वगैरह कुछ नहीं कर रही हूँ। तो बस इस तरह से दोनों को अच्छे से मिक्स करके इनका एक डो तैयार कर लेना है हमें। और अब इसमें हम कुछ रेगुलर मसाले ऐड करेंगे, सफ़ेद नमक, काला नमक, लाल मिर्च, चाट मसाला, गरम मसाला और हींग। बस ये बेसिक मसाले हैं। आप इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर चाहें तो टमाटर, प्याज, अदरक, हरी मिर्च ये चीज़ें भी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर कुछ भी ऐड नहीं कर रही हूँ, मैं बेसिक बना रही हूँ क्योंकि बच्चे जो हैं वो चुन चुन के निकाल देते हैं इन चीज़ों को। तो बस यहाँ पर मैंने सिर्फ ब्रेड, आलू और कुछ बेसिक मसाले ऐड किए हैं। आमचूर पाउडर, चाट मसाला, ये सारी चीज़ें आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। और देखिए ये एक डो की फॉर्म में आ गया है अच्छा सा। अब हमें इसके कटलेट्स की शेप देनी है। आप जैसी भी चाहें वैसी शेप में इन्हें तैयार कर सकते हैं। फ़िलहाल मैंने सिलेंड्रिकल शेप तैयार की है। ये मैंने यहाँ पर एक चम्मच मैदा ली है, जो रेगुलर रिफाइंड फ्लोर होता है वो लिया है, और थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका एक पतला घोल तैयार किया है। इससे क्या होता है कि एक कोटिंग हो जाती है और जो हमारे रोल्स कटलेट्स होते हैं ना वो फटते नहीं हैं। इसमें मैं थोड़ा सा चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ, बाकी और कुछ भी नहीं डालूँगी। तो ये देखिए एक पतला सा घोल इसका तैयार कर लिया है और बिल्कुल भी आप देखिए इसमें बिल्कुल गाढ़ापन नहीं है, बस इतना ही हमें ऐसा तैयार करना है। और ये मैंने लिए हैं ब्रेड क्रम्स, इसे हमें इसके साथ कोट कर देना है अच्छे से, जिससे कि ये अच्छे से कवर हो जाए और इससे क्रिस्पी हो जाएं। हमारे ब्रेड क्रम्ब से क्या होता है ना, एक्स्ट्रा क्रंची हो जाते हैं ये, तो बहुत अच्छे लगते हैं। इसी तरह से देखिए सारे रोल्स मैं इसमें डिप करके और ब्रेड क्रम्ब से कोट करके साइड में रख लूँगी। और फिर जब हम एक साथ बना के अगर इन्हें तलते हैं ना तो ये इतनी देर में सेट भी हो लेते हैं। तो ये देखिए सारे रोल्स बनकर तैयार हैं और आप अपनी मनचाही शेप के इन्हें बना सकते हैं। मैंने सिलेंडर शेप में बनाए हैं। ऑयल गर्म हो गया है। इतनी देर में ऑयल गर्म होता है, हम अपनी एक मीठी वाली खट्टी मीठी चटनी तैयार करते हैं इनसे खाने के लिए। यहाँ पर मैंने एक चम्मच आमचूर पाउडर लिया है, इसे पानी से अच्छे से घोल लिया है। इसमें हम डाल देंगे शुगर। फ्रेंड्स, आप सोच रहे होंगे ये कैसी शुगर है। ये जो हम दिवाली पे पूजन करते हैं ना, खिलौने और जो वो होते हैं बताशे वगैरह, तो बस मैंने वही ऐड किए हैं। और यहाँ पर देखिए तेल भी गर्म हो गया है। तब तक मैं इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर हमें इन्हें तलना है। बहुत ज़्यादा तेज़ ना हो गैस जब आप इन्हें डालें, अदरवाइज़ ये ऊपर से तेज़ हो जाएंगे और फिर क्रंची नहीं होंगे, जले जले से हो जाएंगे। तो मीडियम फ्लेम पर ही हमें इन्हें तलना है। और जब तक हमने वो अपनी मीठी खट्टी मीठी चटनी बनने रख दी है, इतनी देर में वो भी बनकर तैयार हो जाएगी। और बहुत ही इजीली बन जाती है जब आपके पास हरा धनिया नहीं है या इमली खजूर कुछ भी नहीं है ना, आप आमचूर पाउडर से इस तरह से चटनी इजीली बना सकते हो। तो ये देखिए हमारे जो ब्रेड रोल्स हैं वो बनकर तैयार हो गए हैं। कितने मतलब सुंदर कलर आया है, बहुत ही प्यारा सा और बहुत ही क्रंची बने हैं ये। इसी तरह से हम अपने बाकी के रोल्स भी तैयार कर लेंगे। जब तक ये सीख रहे हैं उधर देखिए हमारी चटनी भी बनकर तैयार हो गई है। और यहाँ पर मैं कुछ मसाले ऐड कर रही हूँ, काला नमक, लाल मिर्च, हल्का सा आ, हल्का सा जीरा पाउडर और गरम मसाला पाउडर। तो बस हमें इतना ही यही चीज़ें ऐड करनी है, कुछ एक्स्ट्रा और इसमें नहीं डालना है। और देखिए कितनी अच्छी कंसिस्टेंसी की हमारी ये खट्टी मीठी चटनी बनकर तैयार हुई है। जब आपके पास चटनी का कोई भी सामान ना हो ना, एक बार इसे ज़रूर से बनाइएगा। देखिए हमारे जो रोल्स हैं वो बनकर तैयार हुए हैं। आप इनकी आवाज़ सुनिए, बहुत ही क्रंची है। सुना ना आपने कितनी मतलब आवाज़ इतनी तेज़ है, सोचिए कितने क्रंची बने होंगे। और ये देखिए मैं आपको इन्हें तोड़ के दिखा रही हूँ, बहुत ही टेस्टी, यूनिक, जूसी, बिल्कुल भी ये अंदर से आपको ड्राई नहीं लगेंगे। तो यहाँ पर मैंने जो अभी चटनी बनाई है मैं उसके साथ सर्व कर रही हूँ। आप अपने मनचाहे डिप के साथ इन्हें एंजॉय कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं एक नई टेस्टी और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ एक नई वीडियो में। Till then bye bye, thanks for watching.